Hello everyone, welcome to the channel Gyapanacademy. चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं फिजिक्स का अगला टॉपिक जिसका नाम है ओम का नियम। ये जो आप लोगों का चैप्टर है ना विद्युत धारा, इस चैप्टर का जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक है वो है ओम का नियम, क्योंकि ये बार बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है। किस तरह क्वेश्चन पूछता है, ओम का नियम क्या है, इसे सत्यापित करें, पाँच नंबर का। ठीक है, तो चलिए इसको बहुत ही अच्छे और बेहतरीन तरीके से पढ़ते हैं। देखिए ओम का नियम जो है ना, इसको आप लोग इनडायरेक्टली पढ़ चुके हैं। जब मैं विभव और विभवांतर पढ़ा रही थी, पोटेंशियल एंड पोटेंशियल डिफरेंस को, उसमें मैं क्या बताई थी याद कीजिए। टंकी ए था जिसका अपना एक लेवल था, जैसे कि मैं यहाँ पर ले ली हूँ बीस सेंटीमीटर इसका हाइट। टंकी बी था उसका भी अपना एक लेवल था, यहाँ पर मैं चालीस सेंटीमीटर ले ली हूँ इसका हाइट। ठीक है, लेवल का डिफरेंस, इसका लेवल कम है, इसका लेवल ज़्यादा है। लेवल के डिफरेंस की वजह से क्या हो रहा था, यहाँ पर जल की धारा टंकी बी से टंकी ए में प्रवाहित हो रही थी। मान लीजिए लेवल का जो डिफरेंस है वो कितना है, चालीस में से बीस घटाएं, लेवल का जो डिफरेंस निकल कर आया यानी कि बीस सेंटीमीटर। बीस सेंटीमीटर के इन दोनों टंकियों के बीच लेवल के डिफरेंस होने के कारण क्या हो रही है, जल की धारा प्रवाहित हो रही है। अगर मैं इस 20 सेंटीमीटर लेवल के अंतर को जो कि इन दोनों टंकियों के बीच है, इसको मैं बढ़ा दूं, 40 सेंटीमीटर लेवल का डिफरेंस कर दूं, तो ये जो जल की धारा जो बी से ए में प्रवाहित हो रही है ये भी और तेज हो जाएगी। और लेवल का डिफरेंस बढ़ाऊंगी और भी तेज विद्युत जल की धारा प्रवाहित होगी टंकी बी से टंकी ए में, और भी साठ अस्सी इस तरह बढ़ाते जाऊंगी लेवल का डिफरेंस, तो क्या होगा, उतना ही तेज़ी से जल की धारा क्या होगी, टंकी बी से टंकी ए में प्रवाहित होगी। बिल्कुल इसी कॉन्सेप्ट को आ, आप ला दीजिए फिजिक्स में। आप इसको देसी अंदाज में समझिए ना, वोल्टेज समझिए। जैसे जैसे वोल्टेज बढ़ाएंगे विद्युत धारा का मान बढ़ेगा, यानी कि उतना ही तेज़ी से करंट प्रवाहित होगा। जितना कम वोल्टेज रहेगा उतना ही कम विद्युत धारा प्रवाहित होगी। ठीक है, तो वोल्टेज को ही बोलते हैं विभवांतर। तो जैसे जैसे विभवांतर बढ़ेगा उतना ही तेज विद्युत धारा प्रवाहित होगी। तो यहाँ पर विद्युत धारा क्या है, समानुपाती है विभवांतर के। ये समानुपातिकता का चिन्ह पता है क्यों लगा है, क्योंकि विद्युत धारा डिपेंड है, निर्भर है विभवांतर पर, इसीलिए ये समानुपातिकता का मतलब होता है दोनों समान अनुपात में बढ़ेंगे और समान अनुपात में घटेंगे, यानी कि विभवांतर बढ़ेगा तो धारा भी बढ़ेगा, विभवांतर घटेगा तो धारा भी क्या होगा, घटेगा। ठीक है, इसी को यहाँ पर देखिए, आई विद्युत धारा को आई से सूचित किया जाता है और विभवांतर को V से सूचित किया जाता है। तो आई समानुपाती V, विद्युत धारा क्या है, प्रोपोर्शनल है क्या चीज़ है, विभवांतर के। लेकिन हम लोग अभी ये समझे ना कि विद्युत धारा क्या है, विभवांतर के समानुपाती है। लेकिन इस चीज़ को जो सबसे पहली खोज की थी वो थे हमारे जर्मन के एक वैज्ञानिक जिनका नाम है जॉर्ज साइमन ओम। इन्होंने अठारह सौ सत्ताईस ईस्वी में क्या किया था, प्रैक्टिकली कर कर दिखाया था कि जो विद्युत धारा है वो विभवांतर के समानुपाती है। उन्होंने ही ये नियम दिया है। तो यहाँ पर जॉर्ज साइमन ओम इस नियम की खोज किए थे ना, इसीलिए इन्हीं के नाम से ये नियम को रख दिया गया ओम का नियम। अब ये जो जॉर्ज साइमन ओम नाम के वैज्ञानिक थे, इन्होंने इस बात को प्रूफ भी की कि विद्युत धारा विभवांतर के समानुपाती होता है। कैसे? उन्होंने प्रैक्टिकली किया। उन्होंने एक परिपथ तैयार किया, जैसे कि ये है, यहाँ पर एक बैटरी लगा हुआ है, इससे विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, यहाँ पर है प्रतिरोध और इससे यहाँ पर एक वोल्ट मीटर लगा है, देख रहे हैं ये वोल्ट मीटर विभवांतर को मापता है, ठीक है। और यहाँ से इस तरह ही है, यहाँ पर एमीटर लगा है, एमीटर क्या करता है, विद्युत धारा का मान मापता है। और ऐसे यहाँ पर आकर कुंजी था, ठीक है, यहाँ पर फिर बैटरी से जुड़ गया था। उन्होंने जो बैटरी ली थी वो कम वोल्ट की ली, पहली पहली बार जो उन्होंने बैटरी ली वो कम वोल्ट की ली। मान लीजिए हम लोग मान लेते हैं उन्होंने दो वोल्ट की बैटरी ली होगी। कितना वोल्ट की बैटरी ली है? दो वोल्ट की। वो रियल में लिए नहीं थे, हम लोग मान ले रहे हैं दो वोल्ट की बैटरी, ठीक है। उन्होंने दो वोल्ट की बैटरी लगाई और उससे जितना विद्युत धारा प्रवाहित हुआ, मान लीजिए वो एक एम्पियर प्रवाहित हुआ, ठीक है। तो दो वोल्ट के विभवांतर की वजह से इसमें कितना एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, एक एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है। उन्होंने क्या किया कि ठीक है, उन्होंने क्या किया, V बटा आई कर दिया, यानी कि विभवांतर को विद्युत धारा से भाग लगा दिया, ठीक है। ऐसे V बटा आई किया, V का मान कितना आया था दो और I का मान कितना आया था एक एम्पियर, ठीक है। इसको उन्होंने सॉल्व किया तो वन टू ज़ा टू कट जाएगा ना, तो यहाँ पर टू आ गया, बहुत अच्छा। फिर उन्होंने सोचा कि अब मैं वोल्ट को बढ़ा देता हूँ, तो उन्होंने दो वोल्ट की बैटरी को हटा दी, अब उन्होंने चार वोल्ट की बैटरी को लगाई। क्या कर दिया उन्होंने, विभवांतर को दुगना कर दिया। पहले दो वोल्ट था, अब चार वोल्ट की बैटरी लगा दी, ठीक है। जब उन्होंने चार वोल्ट की बैटरी लगाई तो पता है क्या हुआ, उसमें से जो विद्युत धारा प्रवाहित हुई वो दो एम्पियर की प्रवाहित हुई। कुछ समझ में आ रहा है? उन्होंने विभवांतर को दुगना किया, दो से चार किया, तो विद्युत धारा भी दुगना हो गई, एक से दो हो गई, ठीक है। तो उन्होंने क्या किया, फिर से V बटा आई लगाया भाग, यानी कि विभवांतर में क्या किया, विद्युत धारा से भाग लगा दिया। V कितना था चार वोल्ट और I कितना था दो एम्पियर, भाग लगा दी, टू टू ज़ा फोर, टू आ गया, बहुत अच्छा। फिर उन्होंने चार वोल्ट की बैटरी को भी हटा दी, अब वो छः वोल्ट की बैटरी लगाए। अब यहाँ पर उन्होंने विभवांतर को क्या कर दिया, तीन गुना कर दिया, ठीक है। पहले दो वोल्ट की लगाई थी, चार वोल्ट की लगाई थी, अब कितना लगाए हैं, छः वोल्ट की। जब छः वोल्ट की यहाँ पर बैटरी लगाए तो उससे जो विद्युत धारा प्रवाहित हुई वो प्रवाहित हुई तीन एम्पियर की, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे जैसे वो क्या कर रहे हैं, विभवांतर को बढ़ा रहे हैं, वो वैसे वैसे विद्युत धारा का मान बढ़ रहा है, ठीक है। तो देखिए फिर उन्होंने यहाँ पर क्या किया, V बटा आई किया, V कितना था, छः वोल्ट, I कितना था, तीन वोल्ट, थ्री टू जा सिक्स। इससे आप लोगों को ये मालूम चल गया कि जैसे जैसे विभवांतर बढ़ेगा वैसे वैसे विद्युत धारा बढ़ेगा। ये क्लियर हो गई बात। लेकिन दूसरी बात आप लोग नोट किए, जैसे जैसे वो V बटा आई कर रहे थे दो आ रहा था, V बटा आई कर रहे थे दो आ रहा था, यानी कि हर बार समान अंक उन्हें मिल रहा था, नियत अंक, नियत मान मिल रहा था, ठीक है, हर बार दो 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 इस तरह। और वो आठ वोल्ट का बैटरी लगाते हैं तो उसमें चार एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित होती, दस एम्पियर की, दस वोल्ट की बैटरी लगाते तो उसमें पाँच एम्पियर की विद्युत धारा प्रवाहित होती। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि हर बार नियत अंक मिल रहा है, यानी कि हमें V बटा आई करने पर एक नियतांक मिल रहा है, नियतांक यानी कि हर बार नियत अंक आ रहा है, ठीक है, उसी को क्या बोला जाता है, नियतांक। तो जॉर्ज साइमन ओम ने देखा कि हर बार नियतांक मिल रहा है, इसका मतलब ये कुछ है, तो नियतांक को उन्होंने नाम दे दिया एक प्रतिरोध। क्या नाम दे दिया उन्होंने, प्रतिरोध, ठीक है। और प्रतिरोध को कैपिटल आर से सूचित किया जाता है, ठीक है। प्रतिरोध क्या है ये हम लोग नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे, अभी हम लोग पूरा फोकस कर रहे हैं ओम के नियम पर। तो यहाँ पर हर बार नियतांक आने की वजह से एक नाम दे दिया गया प्रतिरोध, यानी कि आर। तो हम लोग लिख सकते हैं कि V बटा आई, V बटा I is equal to R. क्यों लिख सकते हैं? क्योंकि V बटा आई बराबर क्या होता है, नियतांक आता है मान। नियतांक को क्या नाम दिया दिया गया है, प्रतिरोध, जिसको क्या किया जाता है, R से ही सूचित किया जाता है। तो V बटा आई बराबर R लिख सकते हैं ना, बिल्कुल लिख सकते हैं। इसको इस तरह भी लिख सकते हैं, R बराबर V बटा आई, दोनों का बात एक ही है, मतलब भी एक ही है, ठीक है। तो R बराबर V बटा आई, इसी को याद कीजिए, ठीक है। ये सिंपल सा सूत्र हो गया। तो ये आर प्रतिरोध का सूत्र हो गया। अगर प्रतिरोध निकालना है तो इससे निकल जाएगा, लेकिन इसी से सूत्र बनता है आई का, विद्युत धारा का। कैसे? यही वाला आई को क्या कर दिया गया, इधर ला दिया गया है। जब आई को इधर ला दिया गया है तो आर नीचे चला जाएगा, तो वी बटा आर, ठीक है। आई को इधर ला दिया गया है आर की जगह पर, तो आर का जो है ना आई के जगह पर चला जाएगा, तो आई बराबर वी बटा आर, ये एक सूत्र बन गया, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, आई किसके समानुपाती है, वी के। जब यही आई के आगे जो समानुपातिकता का चिन्ह है इसको हटाया जाता है, इक्वल का चिन्ह दिया जाता है, तो आई बराबर क्या होता है, वी बटा आर। तो यहाँ पर तो ऑलरेडी वी है, बटा में क्या आ जाता है, आर आ जाता है, ठीक है। यही वाला सूत्र यहाँ पर चला जाता है। तो यहाँ पर इसीलिए विद्युत धारा समानुपाती है विभवांतर के, और जैसे ही समानुपातिकता का चिन्ह हटाते हैं ना, इक्वल का चिन्ह लगाते हैं, बराबर का चिन्ह लगाते हैं, आर एक उठकर चला आता है, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का, यही है आप लोगों का मेन सूत्र।
सूत्र नंबर फार्मूला नंबर वन, फिर फार्मूला नंबर टू याद करना है, और ये दोनों तो एक ही है, इसको मिटा दे रही हूँ, ठीक है। तो इससे विद्युत धारा का मान निकाल सकते हैं, आर यहाँ पर प्रतिरोध का मान निकाल सकते हैं। एक और चीज़ है, यहाँ पर V का भी सूत्र मिल जाएगा, V यहाँ पर है ना, V, V को यहाँ पर ला दिया गया है, तो ये दोनों का क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, V बराबर I R, simple, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का तीसरा फार्मूला। ये तीनों फार्मूला आप लोगों को याद होना चाहिए, न्यूमेरिकल में बहुत ही हेल्प करेगा आप लोगों का। तो यहाँ तक आप लोग लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट, फिर हम लोग समझेंगे कि जो ओम थे इसी बात को कैसे ग्राफ पर दिखा दिया, उन्होंने ग्राफ पर भी दिखा दिया था, हर तरीके से उन्होंने प्रूफ यानी कि सबूत दिया था। तो ग्राफ पर हम लोग समझेंगे, पहले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट। अब आगे समझिए कि ओम जो थे उन्होंने ग्राफ पर कैसे दिखा दिया था। ग्राफ में एक्स वाई अक्ष होता है ना, ऐसे ये एक्स अक्ष होता है और ये वाई अक्ष होता है, ठीक है। एक्स अक्ष जो एक्स एक्सिस होता है उन्होंने रख दिया था विद्युत धारा को, ठीक है, विद्युत धारा था यहाँ पर। एक मिनट, पूरा विद्युत धारा नहीं लिख दे रही हूँ, सिर्फ आई लिख दे रही हूँ, आई मतलब विद्युत धारा, यहाँ पर वी लिख दे रही हूँ। वाई अक्ष पर उन्होंने विभवांतर को रखा था, ठीक है। जैसे जैसे वो विभवांतर बढ़ा रहे थे, कैसे बढ़ा रहे थे, दो चार छः कर कर, तो दो वोल्ट, चार वोल्ट, छः वोल्ट, आठ वोल्ट, इसी तरह कर कर वो बढ़ा रहे थे ना। इसके हिसाब से विद्युत धारा कैसे बढ़ रही थी, एक दो तीन चार एम्पियर करके, ठीक है। तो उसी तरह उसको भी बढ़ाइए, एक एम्पियर, दो एम्पियर, तीन एम्पियर, चार एम्पियर, इस तरह होकर बढ़ रही थी, ठीक है। अब उन्होंने क्या किया, ये जो विभवांतर था जो दो चार वो छः वोल्ट बढ़ रहा था, इन्होंने ऐसे पीछे डॉट डॉट कर कर लेकर गए। जो विद्युत धारा है एक एम्पियर, इसको भी ऐसे पीछे पीछे कर कर लेकर गए, ठीक है, सीधा ऐसे यहाँ पर आकर दोनों मिल गए। फिर चार वोल्ट को ऐसे पीछे कर कर लेकर गए, फिर दो एम्पियर को ऐसे पीछे कर कर लेकर गए, दोनों यहाँ पर मिल रही थी, ठीक है। फिर छः वोल्ट छः वोल्ट को ऐसे लेकर गए पीछे, ठीक है, तीन एम्पियर को ऐसे पीछे लेकर गए, ये हो गया। फिर आठ वोल्ट को ऐसे पीछे लेकर गए और फिर चार एम्पियर को ऐसे पीछे लेकर गए। ये हर बिंदु पर क्या हो रही है, मिल रही है। अब इन सभी बिंदुओं को उन्होंने एक लाइन से, एक रेखा से मिला दिया, ऐसे, एक मिनट, एक रेखा से ऐसे, वैसे सीधा नहीं हो पा रहा है, आप लोग सीधा स्केल से बनाएंगे तो हो जाएगा। ये देखिए सीधा रेखा प्राप्त हो रहा है ना, सीधा लाइन, यही सीधा लाइन प्रूफ करता है कि जो विद्युत धारा है वो विभवांतर के समानुपाती होता है। ये ज़रूरी होता है ग्राफ में दिखा देना, सत्यापन के लिए पूछेगा ना कि ओम का नियम को सत्यापित करें यानी कि प्रूफ करें, तो ये आप लोगों को दिखाना ज़रूरी होता है ग्राफ। तो अब लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीनशॉट।
तो यहाँ तक समझ में आ गया। इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। जो अगला वीडियो आएगा उसमें हम लोग समझेंगे प्रतिरोध क्या है, कैसे संयोजित किया जाता है, सारी चीज़ें प्रतिरोध के बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।